सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 19 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है। अभी हाल ही में किस Bank ने कोझिकोड में एक ऐसी शाखा खोली है जो पूर्ण रूप से केवल महिला कर्मचारियों के द्वारा संचालित है? तो आंसर होगा HDFC Bank। तो अभी HDFC Bank ने एक अनोखी पहल के अंतर्गत उत्तरी केरल के कोझिकोड में एक ऐसी ब्रांच खोली है जो पूर्ण रूप से केवल महिला कर्मचारियों के द्वारा संचालित है। इस शाखा में, इस ब्रांच में चार महिला बैंकर हैं और अगर Bank के अनुसार बात करें तो 31 मार्च 2022 तक कार्यबल में महिलाओं की संख्या 21.7% थी और Bank की योजना है कि इस संख्या को 2025 तक 25% तक किया जाए। चलो आप मुझे बताओ अभी किस राज्य में पहला महिला Bank खुलेगा? तो आंसर होगा राजस्थान में, जो कि पूरी तरह से महिलाओं के द्वारा ऑपरेटेड होगा और उसमें महिलाओं को लोन दिया जाएगा। इसका नाम होगा राजस्थान महिला निधि। अगर मैं आपसे पूछूं देश का पहला रेलवे स्टेशन जो पूरी तरह से महिलाओं के द्वारा संचालित है कौन सा है? माटुंगा रेलवे स्टेशन। और देश का पहला पूर्ण महिला स्वामित्व वाला FLO FICCI ladies organisation औद्योगिक पार्क कहां पे खोला गया? तो आंसर होगा हैदराबाद में। अभी Commonwealth Games 2022 में आपको याद है पहली बार महिला क्रिकेट को शामिल किया गया था, जिसमें भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान थी हरमनप्रीत कौर और उसमें विजेता टीम रही थी ऑस्ट्रेलिया, भारत उसमें दूसरे स्थान पर रही थी। बाकी आप जानते हो अभी हमने पढ़ा था स्टेट Bank ऑफ इंडिया, इसने उत्सव सावधि जमा फिक्स्ड डिपॉजिट योजना शुरू की। फेडरल Bank ये एक नए टैक्स प्लेटफॉर्म पर गेटवे सूचीबद्ध करने वाला पहला Bank बना था। और यूनियन Bank ऑफ इंडिया, इसकी पहली महिला एमडी सीईओ कौन बनी है? याद रखना नाम ए मणि मेखलाई। बाकी देखो HDFC Bank की बात करें, स्थापना होती है 1994 में, हेडक्वार्टर मुंबई में है। मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? शशिधर जगदीशन है। और इसकी टैगलाइन होती है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड। तो ये सब याद रखना, बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ अगस्त 2022 में किस राज्य के पूर्वी कामोंग जिले के सेप्पा से चांग ताजो तक ड्रोन सेवा की पहली उड़ान मेडिसिन फ्रॉम द स्काई शुरू की गई? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। तो अभी अरुणाचल प्रदेश ने अगस्त 2022 में पूर्वी कामोंग जिले के सेप्पा से चांग ताजो तक ड्रोन सेवा की पहली उड़ान मेडिसिन फ्रॉम स्काई पहल की सफलतापूर्वक शुरुआत की है। तो अभी इस परियोजना को पायलट बेसिस पे शुरू किया किसके द्वारा? United State Agency for International Development के द्वारा इसे वित्त पोषित किया गया और बंगलुरु स्थित स्टार्टअप रेड विंग लैब्स के द्वारा एग्जीक्यूट किया गया। इसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के सहयोग से लॉन्च किया गया है। और आप जानते हो मेडिसिन फ्रॉम स्काई पहल को शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना था? तेलंगाना, जिसमें क्या होता है ड्रोन के जरिए जो मेडिसिन होती है, दवाइयां होती है, उसे पहुंचाया जाता है। चलो आप मुझे बताओ अभी प्रधानमंत्री जी ने भारत के पहले यात्री ड्रोन का अनावरण किया था, क्या नाम है उसका?
वरुण, इसे भारतीय नौसेना के लिए बनाया गया। मतलब ये ड्रोन इंसानों को लेकर के जाएगा। और अगर आपसे पूछे कि ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य कौन सा बना था? हिमाचल प्रदेश बना था। अभी भारत का सबसे बड़ा ड्रोन महोत्सव का उद्घाटन किया था प्रधानमंत्री जी ने, कहां पे? नई दिल्ली में। और अगर आपसे पूछे ना कि स्वास्थ्य सेवा में ड्रोन को लॉन्च करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बना, तो आंसर कर देना उत्तराखंड। और बताओ किस देश ने ड्रोन के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया, इंपोर्ट पर? भारत ने। लेकिन नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन को अनुमति देने वाला पहला देश कौन सा बना था? इजराइल बना था। बताओ प्रधानमंत्री जी ने भारत में खेतों में कीटनाशकों का छिड़काव करने के लिए कितने किसान ड्रोन शुरू किए थे? हंड्रेड। अच्छा, देश का पहला ड्रोन स्कूल ये कहां पे खोला गया? ग्वालियर, मध्य प्रदेश में। और ग्वालियर में ही प्रदेश के पहले ड्रोन मेले का भी आयोजन किया गया था। चलो बताओ भारत की पहली ड्रोन फॉरेंसिक लैब ये कहां पे स्थापित की गई? तो आंसर होगा केरल में। और एक ड्रोन स्टार्टअप है गरुड़ एरोस्पेस, जिसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे महेंद्र सिंह धोनी। अब देखो बात अरुणाचल प्रदेश की है तो ये रहा मैप में अरुणाचल प्रदेश। कल भी हमने इसके बारे में पढ़ा था। कैपिटल इसकी ईटानगर है, मुख्यमंत्री है पेमा खांडू और गवर्नर कौन है? बीडी मिश्रा। कल क्या पढ़ा था हमने अरुणाचल प्रदेश से? तो हमने पढ़ा था कि अरुणाचल प्रदेश के तीसरे एयरपोर्ट का नाम क्या रखा गया है, तो आंसर होगा डोनी पोलो एयरपोर्ट। अच्छा, अरुणाचल प्रदेश की राज्य तितली कौन सी बनी थी? केसर ए हिंद। अरुणाचल प्रदेश ने ही आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागवानी योजना को भी शुरू किया था। और आपको याद हो तो असम और अरुणाचल प्रदेश ने सीमा विवाद को सुलझाने के लिए नामसाई घोषणा पर हस्ताक्षर भी किए थे। और अगर आपसे पूछे कि भारत में पहली बार वेनेडियम के भंडार कहां पे मिले, तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश के पापुम पारे जिले में। तो ये सारे पॉइंट्स ध्यान रखना, बढ़ते आगे। फिर बताइए हाल ही में केविन ओब्रायन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है, वे किस देश के हैं? तो आंसर होगा आयरलैंड। तो आयरलैंड के केविन ओब्रायन ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। अच्छा, उनके नाम पे एक रिकॉर्ड भी है, आईसीसी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा शतक बनाने का रिकॉर्ड, तो इसलिए भी इनका नाम इंपॉर्टेंट है, केविन ओब्रायन। चलो कुछ प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं। अभी मुझे बताओ पहले आप तमीम इकबाल, अभी एक्चुअली में इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल से रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है, किस देश के प्लेयर हैं? तो आंसर होगा बांग्लादेश के। खास बात क्या है इनके नाम में, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में शतक लगाने वाले बांग्लादेश के एकमात्र बल्लेबाज हैं ये, तो इनका नाम इंपॉर्टेंट है। वैसे हमारी मिताली राज ने भी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी, उनके बाद रुमेली धर ने भी कर दिया, बेन स्टोक्स ने ओडीआई से संन्यास ले लिया, इंग्लैंड के प्लेयर हैं। मोहम्मद हफीज की बात करेंगे, इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया इन्होंने, पाकिस्तान के हैं। और किरोन पोलार्ड के बारे में पढ़ा था, इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया, वेस्ट इंडीज के प्लेयर हैं। चलो अब आप लोगों के लिए एक होमवर्क प्रश्न है। अभी किरोन पोलार्ड से हम लोगों ने एक प्रश्न पढ़ा था 600 टी ट्वेंटी मैच वाला कुछ ऐसा याद आ रहा है आपको? क्या प्रश्न था वो आप लोग मुझे बताओ। बाकी क्रिस मॉरिस की बात करें तो अभी क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया, साउथ अफ्रीका के हैं। रॉस टेलर इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया, न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं। और इयन मॉर्गन इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया, इंग्लैंड के प्लेयर हैं। ये सारे नाम मैं आपको जो बता रहा हूँ ये अभी कुछ दो तीन महीने के अंदर अंदर ही हमने पढ़े हैं, तो ये ध्यान रखना सारे। वैसे आयरलैंड की करेंसी क्या होती है? यूरो है, कैपिटल डबलिन है, प्रधानमंत्री हैं माइकल मार्टिन। याद रखना। बढ़ते आगे, चलो बताओ, अगस्त 2022 में वॉस्टॉक 2022 सैन्य अभ्यास ये कहां पर होगा? तो आंसर होगा रशिया में। तो ये है वॉस्टॉक 2022 एक्सरसाइज, ये 30 अगस्त को शुरू होगा जो कि 5 सितंबर तक चलेगा। कहां पर? रशिया में। और कौन-कौन से देश इसमें पार्टिसिपेट करेंगे? Russia, Bharat, China, Belarus, Mongolia और ताजिकिस्तान। अच्छा, इस साल आपको याद हो तो स्टार्टिंग में सबसे पहले हमने रशिया के साथ में एक एक्सरसाइज किया था, पैसेक्स नाम का एक्सरसाइज। कहां पे? अरब सागर में। चाइना के साथ कौन सा एक्सरसाइज करते हैं हम? हैंड इन हैंड एक्सरसाइज करते हैं। बाकी अभी याद होगा आपको ऑस्ट्रेलिया ने जो पिच ब्लैक नाम का एक्सरसाइज आयोजित किया था उसमें भारत ने भी पार्टिसिपेट किया था। अभी अभी आपको याद होगा उदार शक्ति नाम का एक्सरसाइज, ये भारत और मलेशिया के बीच में पहली बार एक एक्सरसाइज हुआ है। कहां पे? मलेशिया में। और अभी अगस्त में भारत और अमेरिका के बीच में एक एक्सरसाइज हुआ वज्र प्रहार नाम का, कहां पे? हिमाचल प्रदेश के बकलोह में। और जैसे ही मैं बोलता हूं हिमाचल प्रदेश का बकलोह, आपको याद आएगा इस साल मार्च में भारत और किर्गिस्तान के बीच में एक एक्सरसाइज हुआ था, खंजर नाम का एक्सरसाइज, यहीं पे हुआ था हिमाचल प्रदेश के बकलोह में। वैसे भारत और अमेरिका के बीच में अक्टूबर में एक और एक्सरसाइज होगा, युद्ध अभ्यास नाम का एक्सरसाइज, वो कहां पे होगा? उत्तराखंड के औली में। और अक्टूबर से आपको याद आएगा डिफेंस एक्सपो का बारहवां संस्करण भी तो होगा अक्टूबर में, कहां पे? गांधीनगर गुजरात में। अच्छा, अभी हमने ओमान के साथ भी एक एक्सरसाइज किया है अगस्त में ही, अल नजाह नाम का एक्सरसाइज, कहां पे किया? राजस्थान में किया। और अभी हमने वियतनाम के साथ भी एक एक्सरसाइज किया अगस्त में, विनबैक्स नाम का एक्सरसाइज है, वो किया हमने हरियाणा में। बांग्लादेश के साथ हमने एक्सरसाइज किया इस साल, संप्रीति नाम का एक्सरसाइज बांग्लादेश में। और उज्बेकिस्तान के साथ हमने डस्टलिक नाम का एक्सरसाइज किया। श्रीलंका के साथ में हमने स्लाइनेक्स नाम का एक्सरसाइज किया था। अभी फ्रांस के साथ वरुण नाम का एक्सरसाइज भी किया हमने। लिमितिये एक्सरसाइज ये हमने सेशल्स के साथ में किया है। और जापान के साथ भी इस साल हमने एक एक्सरसाइज किया था धर्मा गार्जियन नाम से, कहाँ पे? कर्नाटक के बेलगाम में। तो ये सारी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेज हैं, ये याद रखना। आप बढ़ते हैं आगे।
चलो बताओ, अभी हाल ही में स्टेट Bank ऑफ इंडिया ने स्टार्टअप के लिए समर्पित पहली शाखा ब्रांच कहां पे खोली है? तो आंसर होगा बंगलुरु में। और इसका आंसर देखो, अगर आप ये क्वेश्चन नहीं भी पढ़ो ना तब भी लगा सकते हो, startup hub of India Bengaluru को ही कहा जाता है। तो अभी एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए खास तौर पर समर्पित अपनी पहली ब्रांच बंगलुरु में खोली है। एसबीआई के अनुसार बंगलुरु के कोरमंगला में स्थित ये जो ब्रांच है ये शेयर बाजारों में लिस्ट होने तक स्टार्टअप्स कंपनियों को वित्तीय समर्थन देगी, मतलब स्टार्टअप्स के लिए ही ये मुख्य रूप से काम करेगी। तो याद रखना, देश में स्टार्टअप्स को सपोर्ट करने के लिए, उन्हें फंड देने के लिए ये पहली Bank ब्रांच होगी, जो किसने खोली है? स्टेट Bank ऑफ इंडिया ने। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछूं, बताओ गूगल ने छोटे शहरों में दस हजार स्टार्टअप्स की मदद करने के लिए अभी एक पहल शुरू की थी, उसका नाम क्या है? तो आंसर होगा स्टार्टअप स्कूल इंडिया। अभी जुलाई में आपको याद हो तो स्टार्टअप रैंकिंग 2021 आई थी, जिसमें टॉप पे था कर्नाटक और गुजरात। और इसी तरह से ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट आई थी, उसमें भारत में तो केरल टॉप पे था, लेकिन दुनिया में केरल बीसवें स्थान पे था। अभी हमने याद हो आपको तो नेशनल स्टार्टअप डे मनाया, कब? 16 जनवरी को। और भारत का सोवा यूनिकॉर्न स्टार्टअप कौन सा बना? यूनिकॉर्न उसे बोलते हैं जो स्टार्टअप या जो कंपनी एक बिलियन डॉलर के ऊपर की हो जाती है उसकी मार्केट कैप। तो ये बना था सोवे नंबर का नियो Bank ओपन। बाकी स्टेट Bank ऑफ इंडिया से हमने पढ़ा, अभी उत्सव फिक्स्ड डिपॉजिट योजना इसने शुरू की, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और इसके अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार खारा। पूर्व अध्यक्ष थे रजनीश कुमार, जिन्होंने अभी एक बुक लिखी है, उस बुक का नाम है द कस्टोडियन ऑफ ट्रस्ट। तो ये सब याद रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने किस भारतीय को 10 सदस्यीय internet governance forum leadership panel में नियुक्त किया? तो आंसर होगा अलकेश कुमार शर्मा को। तो संयुक्त राष्ट्र महासचिव हैं एंटोनियो गुतेरेस, उन्होंने भारत के इलेक्ट्रॉनिक एंड आईटी सचिव अलकेश कुमार को 10 सदस्यीय internet governance forum leadership panel में नियुक्त किया है। इस पैनल का उद्देश्य क्या है? इंटरनेट के रणनीतिक और जरूरी मुद्दों से निपटना। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि अभी संयुक्त राष्ट्र में भारत की परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन बनी थी, टी एस तिरुमूर्ति की जगह आई थी ये, नाम है रुचिरा कंबोज। अभी भारतीय राजनयिक हैं अमनदीप गिल, इनको प्रौद्योगिकी पर संयुक्त राष्ट्र प्रमुख का दूत बनाया गया था। और लेफ्टिनेंट जनरल मोहन सुब्रमण्यम, दक्षिण सूडान में संयुक्त राष्ट्र मिशन का फोर्स कमांडर बनाया गया था इनको। अच्छा, एक रबाब फातिमा का नाम भी आपको याद होगा, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र में बांग्लादेश की स्थायी प्रतिनिधि हैं ये रबाब फातिमा। अभी under secretary general of United Nation ये बनी थी। और कल परसों हमने पढ़ा था साइमन स्टील का नाम, संयुक्त राष्ट्र के जलवायु प्रमुख के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। बाकी यूनाइटेड नेशन की बात करें तो स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945 में, हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क में, सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुतेरेस। कहाँ से हैं ये? पुर्तगाल से हैं, याद रखना ये। बढ़ते आगे।
चलो बताओ, अभी हाल ही में किस Bank ने सुरक्षित बैंकिंग प्रथाओं को बढ़ावा देने के लिए विजिल आंटी अभियान की शुरुआत की है? तो आंसर होगा HDFC Bank. तो अभी HDFC Bank ने लोगों में सुरक्षित बैंकिंग की आदतों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से एक अभियान शुरू किया और इस अभियान का नाम क्या है? विजिल आंटी। और टेलीविजन पर लोला कुट्टी का लोकप्रिय किरदार निभाने वाली अनुराधा मेनन, उन्हें विजिल आंटी अभियान का चेहरा बनाया गया। आपको याद होगा HDFC Bank ने पहले ही एक साइबर सिक्योरिटी अभियान को चला रखा है जिसका नाम है मुंह बंद रखो। और अब इस विजिल आंटी अभियान के जरिए सुरक्षित बैंकिंग के लिए क्या करें और क्या ना करें के बारे में जागरूकता पैदा की जाएगी। देखो HDFC Bank के बारे में हम पीछे प्रश्न में पढ़ चुके हैं। अब एक प्रश्न मैं आपसे पूछ लेता हूं। देखो जब हमने पढ़ा विजिल आंटी तो आपको पता है हम लिंक करके चीजों को याद करने की कोशिश करते हैं। अब जैसे विजिल आंटी आपने पढ़ा होगा, विजिल से आपके माइंड में एक Application, एक पोर्टल क्लिक किया होगा। और अभी कल परसों ही मैंने आपको जब काफी सारी एप्लीकेशंस रिवाइज कराई थी एक क्वेश्चन में, वहां पे भी ये पढ़ा था। अब मेरा यही प्रश्न आपसे है कि उस Application का नाम क्या है और उसे किस राज्य ने शुरू किया, ये बताओ आप, तब है बात। अभी तो हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ, अगस्त 2022 में किस राज्य सरकार ने राज्य की महिलाओं के कल्याण के लिए अम्मा योजना और वात्सल्य योजना शुरू की? तो आंसर होगा सिक्किम। तो अभी सिक्किम के जो मुख्यमंत्री हैं पीएस तमांग, इन्होंने राज्य की महिलाओं के कल्याण के लिए दो योजनाओं को शुरू किया है, जिसमें से एक का नाम है अम्मा योजना और दूसरी है वात्सल्य योजना। तो अम्मा योजना के तहत क्या होगा, राज्य की सभी बेरोजगार माताओं को सालाना बीस हजार रुपए मिलेंगे जो कि उनके Bank खातों में जमा किए जाएंगे। और वात्सल्य योजना में क्या होगा, इस योजना के तहत निसंतान महिलाओं को इन विट्रो फर्टिलाइजेशन उपचार के लिए तीन लाख रुपए की सहायता दी जाएगी। इसको शुरू किया सिक्किम ने। तो ये रहा मैप में सिक्किम। देखो सिक्किम की कैपिटल गंगटोक है, यहाँ के गवर्नर हैं गंगा प्रसाद और मुख्यमंत्री हैं पीएस गोले या पीएस तमांग भी आप इन्हें बोल सकते हो। चलो बताओ अभी सिक्किम की स्टेट बटरफ्लाई कौन सी बनी थी? तो आंसर होगा ब्लू ड्यूक। और सिक्किम की स्टेट मछली, राज्य मछली बनी थी केटली। इसी तरह से हमने पढ़ा था अरुणाचल प्रदेश की राज्य तितली कौन सी बनी थी? केसर ए हिंद बनी थी। यहीं पे ही लोसांग महोत्सव मनाया जाता है। और यहाँ की एक लेक काफी फेमस है, गुरु डोंगमार लेक, ये आप ध्यान में रखना। कंचनजंगा नेशनल पार्क वो आपको यहीं पे मिलेगा सिक्किम में। और नामची सिक्किम में एक फुटबॉल स्टेडियम बनाया जा रहा है, किस फुटबॉल प्लेयर के नाम पे? बाईचुंग भूटिया के नाम पे। तो ये सारे नाम याद रखना। बढ़ते आगे। चलो बताओ, अभी अगस्त 2022 में जर्मनी में भारतीय समुदाय के पहले प्रतिनिधि के रूप में किसे चुना गया? तो आंसर होगा गुरदीप रंधावा को। तो भारतीय मूल के उद्यमी हैं गुरदीप सिंह रंधावा।
जिनको जर्मनी में भारतीय समुदाय के पहले प्रतिनिधि के रूप में चुना गया है। उन्हें भारतीय समुदाय की चिंताओं को सुनने और उन्हें राजनीतिक रूप से सक्रिय होने के लिए प्रोत्साहित करने का काम सौंपा गया है। रंधावा ये जर्मनी के क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक यूनियन के सदस्य हैं और ये जो है ये जर्मनी की सबसे मजबूत राजनीतिक पार्टी है। अच्छा, आपको याद है अभी इंदरमीत गिल ये वर्ल्ड Bank के चीफ इकोनॉमिस्ट बने थे और टाटा प्रोजेक्ट के मैनेजिंग डायरेक्टर बने थे विनायक पाई। केवीआईसी के नए चेयरमैन कौन बने? मनोज कुमार बने। नाम याद रखना, ये बढ़ते आगे। चलो फिर बताओ, अगस्त 2022 में केंद्र सरकार ने drugs controller general of India के कार्यकाल को तीन महीने के लिए बढ़ा दिया गया, उनका नाम क्या है? तो आंसर होगा वीजी सोमानी। तो अभी केंद्र सरकार ने drug controller general of India VG Somani का कार्यकाल अभी तीन महीने के लिए बढ़ा दिया। वैसे अभी उनका कार्यकाल 14 अगस्त 2022 को समाप्त हो गया था, तो तीन महीने तक और अपने पद पे बने रहेंगे। इसी तरह से आपको याद आएगा तीन महीने के लिए अभी किसे अपॉइंट किया गया था? हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन? U U Lalit, U U Honey Singh, U U Lalit forty ninth number के तीन महीने के लिए बने वो, उनका भी नाम याद रखना। बाकी सीएसआईआर की पहली महिला डायरेक्टर जनरल कौन बनी? नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। और थम्बी से आपको याद आएगा भी चौवालीसवां जो फिडे ओलंपियाड हुआ था पहली बार भारत में चेन्नई में, उसका शुभंकर यही था। और याद रखना कि अगले वाले जो फिडे ओलंपियाड होंगे, चेस ओलंपियाड होंगे, कहाँ पे? 2024 वाले तो होंगे हंगरी के बुडापेस्ट में और 2026 वाले होंगे उज्बेकिस्तान में। और अभी वाला चौवालीसवां फिडे चेस ओलंपियाड भी किसने जीता है? उज्बेकिस्तान ने, ऐसे याद रखना। बाकी ऑयल इंडिया के सीएमडी बने अभी रंजीत रथ और वोडाफोन आइडिया के चेयरमैन कौन बने? रविंदर टक्कर बने थे। तो ये सारे नाम भी याद रखना। अब हम बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे क्या पूछा था? India international sea food show का जो तेईसवां संस्करण है 2023 में, ये कहाँ पे होगा? तो आंसर होगा कोलकाता में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। देखिए इन सभी का क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया आपकी crack EXAM Application पे, वहीं पे इनकी PDF भी आपको मिल जाएगी। और प्लीज़ गाइज अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब ये रहा आपका आपका होमवर्क प्रश्न।